तू ही ये मुझको बता दे चाहूँ मैं या ना। हम्म, अपने तो दिल का बता दे चाहूँ मैं या ना। इतना।
तो दोस्तों फिर से लेकर आ चुका हूं आप सभी के लिए एक न्यू एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो। तो दोस्तों क्या आप भी चाहते हो कुछ इस प्रकार का एक एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करके किसी के भी एनिवर्सरी में विश करना? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को सिखाऊंगा कुछ इस प्रकार का आपको एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो किस तरह से क्रिएट करना है। और दोस्तों इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो आप लोग किसी के भी पिक्चर से बना सकते हो। अगर खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर मेरे से क्रिएट करवाना चाहते हो कोई भी स्टेटस वीडियो तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर ज़रूर मैसेज करना, नहीं तो आप लोग किस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार का happy anniversary वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, KineMaster ऐप को ओपन करना है। दोस्तों आप लोग KineMaster ऐप को जैसे ओपन करोगे आपका KineMaster इंटरफेस आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्रिएट न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको four is to five ratio को, और आपको दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों एडवांस का। दोस्तों यहाँ पर आपको one is to one ratio को सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पर नीचे आपको इसको फिल स्क्रीन करना है, डिफॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को फोर पॉइंट फाइव सेकेंड और दोस्तों नीचे आपको ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को वन पॉइंट फाइव सेकेंड। ये तीनों सेटिंग करने के बाद आपको नीचे क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको दोस्तों एक बार बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको एक मीडिया का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर जाकर आपको दोस्तों कम से कम थर्टी सेकेंड वीडियो के लिए दस से बारह फोटो आपको ऐड करना है। दोस्तों फोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। अगर दोस्तों मान लो फोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फोटो का साइज अगर दोनों साइड से अगर छोटा हो रहा है तो आपको दोस्तों नीचे जो फोटो दिखने को मिल रहा है यहाँ पर क्लिक करके पेन एंड जूम का ऑप्शन पर जाना है और दोनों उंगली से इस प्रकार से फोटो को जूम करके आपको फ्रेम में इस तरह से एडजस्ट करना है और साइड में डबल लाइन जो है इसमें आपको क्लिक करके फ़ोटो एडजस्ट करना है। इसी प्रकार से वीडियो के एंड तक, जो कि दोस्तों मैं पहले से ही कर चुका हूँ। नेक्स्ट आपको माइनस का आइकन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दोस्तों आपको मतलब ऑप्शन तो नहीं दोस्तों ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर क्लिक करना है, गोल्डन लाइट्स। दोस्तों यहाँ पर जीरो वन को सिलेक्ट करने के बाद नीचे अप्लाई टू ऑल करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर जाकर जीरो टू को सिलेक्ट करना है, जीरो थ्री को और जीरो फोर को। इसी तरह से वीडियो के एंड तक आपको एडजस्ट करना है। और दोस्तों ये जो गोल्डन लाइट्स ट्रांजैक्शन इफेक्ट है आपको ये होम वाला आइकन पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो के एंड तक आपको एडजस्ट करने के बाद फर्स्ट फोटो का लेंथ को आपको थोड़ा बहुत कमा लेना है कुछ इस तरह से, और लास्ट फोटो का लेंथ आपको रखना है करीब थर्टी सेकेंड, ठीक है। इस तरह से थर्टी सेकेंड के आसपास रखने के बाद सीजर वाला ऑप्शन पर जाकर राइट साइड ट्रिम करना है और ट्रिम करने के बाद आपको यहाँ पर इस एरो में आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस एरो में इस एरो में क्लिक करके आपको क्या करना है, वीडियो को सेव करना है, रेजोल्यूशन को ten eighty P, frame rate को सिक्सटी एफ पी एस और ब्राइट को थोड़ा इस तरह से बढ़ा लेना है, ठीक है, और वीडियो को सेव करना है।
जैसे दोस्तों वीडियो सेव हो जाएगा आपको दोस्तों पूरा बैक आ जाना है और बैक आ जाने के बाद दोस्तों फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट के थोड़ा बगल में आपको थ्री डॉट दिखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको क्लिक करके डुप्लीकेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, सिक्सटीन टू नाइन रेशियो को रखना है और नीचे फिर से डुप्लीकेट पर क्लिक करना है। इस नेक्स्ट आपको ऊपर वाला प्रोजेक्ट को ओपन करना है तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको मिलेगा। तो नेक्स्ट आपको क्या करना है, फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम का ऑप्शन पर जाकर इस तरह से फोटो को जूम करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जितना फोटो है सही फोटो को इस तरह से आपको वीडियो के एंड तक सही फोटो को एडजस्ट करना है। तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ। दोस्तों सही फोटो को एडजस्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको फ्रंट ट्रांजैक्शन पर जाकर मिनी सर्कल को सिलेक्ट करना है और नीचे अप्लाई टू ऑल कर लेना है। नेक्स्ट फोटो में क्लिक करके विग्नेट में आपको जाना है, मतलब नीचे जाना है, विग्नेट का ऑप्शन मिलेगा। इस तरह से आपको दोस्तों सभी फोटो में आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। जैसे दोस्तों ऑन हो जाएगा, स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर लेयर ऑप्शन पर जाकर इफेक्ट ऑप्शन पर आना है, बेसिक इफेक्ट पर जाकर ब्लर वाला इफेक्ट को ले लेना है और इस तरह से वीडियो के चारों ओर ब्लर करना है। सेटिंग ऑप्शन पर जाकर थ्री करना है और नेक्स्ट ब्लर का लेंथ आपको इस तरह से लेकर चले जाना है वीडियो के एंड तक, ठीक है। जैसे दोस्तों वीडियो के एंड तक लेकर चले जाओगे आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में। लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको यहाँ पर मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके टेम्पलेट वीडियो को लेना है। दोस्तों टेम्पलेट वीडियो को लेने के बाद आपको स्प्लिट स्क्रीन पर जाकर फिल स्क्रीन करना है और नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, तो ब्लेंडिंग में आपको क्लिक करना है और स्क्रीन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको पांच हार्ड वाला फ्रेम मिलेगा, इसमें फोटो एडजस्ट करना है। तो लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके पहले कोई भी एक फ़ोटो को लेना है। तो आप सभी को दिखाने के लिए मैं एक फ़ोटो को ले लिया हूँ। क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाकर मार्क्स कौन करना है। शेप्स के अंदर आपको हार्ड वाला शेप्स पर जाना है और आपको हार्ड को थोड़ा एडजस्ट इस तरह से ऊपर कर लेना है, ठीक है। चाहो तो दोस्तों आप लोग फोटो भी इस तरह से थोड़ा बहुत जूम कर सकते हो। और आपको दोस्तों एक बार बैक आ जाने के बाद हार्ट का साइज़ आपको फ्रेम के साइज़ मुताबिक छोटा करना है। जो हार्ट में दोस्तों आप फोटो बैठाना चाहते हो उस हार्ट के साइज़ मुताबिक आपको इसको जूम आउट जूम इन करना है। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड करना है और इस तरह से इसका लेंथ पकड़ के वीडियो के एंड तक लेकर चले जाना है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको लगातार चार फोटो में और कर लेना है। तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ। सभी फ्रेम में दोस्तों फोटो एडजस्ट करने के बाद फिर से लेयर ऑप्शन पर जाना है। इस बार आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके टेम्प सॉरी दोस्तों यहाँ पर एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेना है। दोस्तों एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेने के बाद यहाँ पर आपको फ्रेम का जो दोस्तों बॉर्डर है इसके बॉर्डर के लाइन मुताबिक इसको बैठाना है और आपको थोड़ा बहुत इसको जूम कर लेना है, ठीक है। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इस बार दोस्तों आपको नाम को लिखना है जिसके नाम से वाला दोस्तों आप anniversary status video create कर रहे हो। डबल एक ऑप्शन पर जाना है, जो भी आपका फ्रंट स्टाइल है जो भी सिलेक्ट करना चाहते हो उसको सिलेक्ट कर लेना है। थोड़ा बहुत इसको जूम करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एडजस्ट करके बैठाना है और इसका जो लेंथ है आपको पकड़ के वीडियो के एंड तक आपको इसको लेकर चले जाना है, ठीक है।
वीडियो के एंड तक लेकर जाने के बाद आपको आ जाना है दोस्तों स्टार्टिंग पोजीशन में और आ जाने के बाद एक बार आपको दोस्तों वीडियो को प्ले करके देख लेना है किस तरह से आपका video editing हुआ है। अगर दोस्तों मेरे तरह एडिटिंग क्रिएट करते हुए कभी दिक्कत आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। वीडियो को आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ।